नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में वल्लभी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, जो वल्लभी है ये एक प्राचीन कालीन एक महत्वपूर्ण स्थल था और जिस प्रकार से तक्षशिला और विक्रमशिला नालंदा विश्वविद्यालय हैं, उसी तरह से वल्लभी में भी वल्लभी विश्वविद्यालय स्थापित था, जिसका प्राचीन काल में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान था। और देखिए स्टूडेंट्स, यदि आप लोग इतिहास विषय के स्टूडेंट्स हैं तो आप लोगों को ये जो प्राचीन कालीन स्थल मैं आपको पढ़ा रही हूँ, इनको, इन वीडियोज़ को आप ध्यान से देखें, क्योंकि एग्जाम में कई बार इन चीज़ों के बारे में पूछ लेते हैं। तो देखिएगा, जो वल्लभी है ये कहाँ स्थित था, ठीक है। तो देखिएगा, जो वल्लभी है ये है वल्लभी नगर है, ये प्रारंभ अभी जो वर्तमान में ये लुप्त हो चुका है, लेकिन वल्ल नामक गांव यहाँ पर था जो अभी भी है, जहाँ से मैत्रक वंश के तांबे के अभिलेख और मुद्राएं मिली हैं। तो देखिए, पढ़ते हैं वल्लभी कहाँ स्थित था, ठीक है। तो जो वल्लभी है ये गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र में स्थित था और आधुनिक जो वल्ल नामक स्थान है वहाँ पर, वहाँ से हमें जो मैत्रक जो राजवंश था उसके कई अभिलेख और मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। और जो ये आपका वल्लभी है, इसकी स्थापना किसने की थी? तो वल्लभी की स्थापना मैत्रक वंश का शासक था भट्टार्क, उसने की थी। अब देखिएगा, मैं आपको थोड़ा सा मैत्रक राजवंश के बारे में बताऊं। मैत्रक जो राजवंश है इसकी स्थापना जब वल्लभी में हुई तो उस समय क्या है कि जो गुप्त राजवंश था उसका पतन हो रहा था और जो मैत्रक राजवंश के जो व्यक्ति हैं, जो सैनिक थे, वो गुप्तों के ही पदाधिकारी थे, ठीक है। और जो ये भट्टारक है ये क्या था, ये एक सैनिक पदाधिकारी था, किसका, गुप्तों का। इसने वल्लभी के मैत्रक वंश की स्थापना की थी और वल्लभी की भी, वल्लभी का जो स्थापना करता है वह भी भट्टारक को ही माना जाता है, ठीक है। और जो मैत्रक है, मैत्रक राजवंश, उसकी जो राजधानी है ये भी वल्लभी में ही थी, ठीक है। तो देखिएगा, ये आपका हुआ कि वल्लभी है ये कहाँ स्थित है, गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र में। वल्लभी की स्थापना किसने की, भट्टारक ने। भट्टारक में जो महत्वपूर्ण राजवंश था वह सॉरी वल्लभी में जो महत्वपूर्ण राजवंश था वह कौन सा था, मैत्रक राजवंश। मैत्रक राजवंश के भी जो संस्थापक है वो कौन थे, भट्टारक थे। वल्लभी की स्थापना कब की गई, 470 ईस्वी में, ठीक है। और मैत्रिकों की राजधानी कहाँ थी, वल्लभी में। ये तो हुआ आपका वल्लभी का सामान्य सा परिचय। अब देखिएगा, जो वल्लभी है ये फेमस क्यों है, ठीक है, इसकी प्रसिद्धि का कारण क्या है? तो यहाँ की प्रसिद्धि का कारण है वल्लभी विश्वविद्यालय, जो तक्षशिला तथा नालंदा की परंपरा में था। ठीक है, तो प्राचीन कालीन जो विश्वविद्यालय थे तक्षशिला, नालंदा, उन्हीं की तरह से वल्लभी विश्वविद्यालय भी था। वल्लभीपुर, जो वल्लभी है इसका दूसरा नाम वल्लभीपुर भी था। तो वल्लभीपुर या वल्लभी से यहाँ के जो शास-, शासकों के उत्तर गुप्तकालीन अनेक अभिलेख प्राप्त हुए हैं। यानी कि जो गुप्तों के बाद के जो भी शासक हुए हैं उनके कई अभिलेख यहाँ से प्राप्त हुए हैं। ठीक है, अब देखिएगा जो वल्लभी है यह है, जो वल्लभी है ये शिक्षा का केंद्र होने के साथ साथ एक व्यापारी, व्याप-, व्यापार वाणिज्य का भी प्रसिद्ध केंद्र था। ठीक है, और सातवीं शताब्दी में यह नगर एक प्रसिद्ध शैक्षणिक केंद्र बन गया था। यहाँ के दो विद्वान कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि भाई गुणमती और स्थिरमती कहाँ के, कौन से विश्वविद्यालय के प्रसिद्ध विद्वान थे? वो आपका वल्लभी विश्वविद्यालय। तो वल्लभी विश्वविद्यालय के प्रसिद्ध विद्वान कौन थे? गुणमती और स्थिरमती। अब जो वल्लभी का जो विश्वविद्यालय है, वल्लभी विश्वविद्यालय, यहाँ पर बौद्ध धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण शिक्षा दी जाती थी। बौद्ध धर्म के अलावा यहाँ पर जैसे कि अर्थशास्त्र है, नीति शास्त्र है, चिकित्सा शास्त्र है, इनकी भी पढ़ाई करवाई जाती थी और धार्मिक विचारों की भी पढ़ाई की जाती थी। तो धार्मिक विचारों में जो महत्वपूर्ण धर्म था वो था बौद्ध धर्म की शिक्षा यहाँ पे अच्छे से दी जाती थी। ठीक है, अब देखिएगा जो आ, मतलब कि यहाँ जो सातवीं शताब्दी के मध्य में चीनी यात्री वेनसांग आता है और एंड तक आई चिन नामक जो चीनी यात्री है वो भी यहाँ पर भ्रमण करने के लिए आता है। ठीक है, वेनसांग ने जो ये आपका वल्लभी विश्वविद्यालय है इसकी तुलना बिहार के नालंदा विश्वविद्यालय से की है। ठीक है, अब देखिएगा महत्वपूर्ण बात ये एक और भी है कि भाई जो दूसरी जैन परिषद हुई थी वह वल्लभी में आयोजित की गई थी और इस परिषद में जैन ग्रंथों ने वर्तमान स्वरूप ग्रहण किया था। तो देखिएगा मैंने पहले भी आपको वीडियो में समझाया था कि दो जैन संगीतियाँ हुई थी। तो जो प्रथम है वह तीन सौ ईसा पूर्व में हुई थी, जो चंद्रगुप्त मौर्य के काल में कहाँ पे हुई थी? पाटलिपुत्र में हुई थी। इसके अध्यक्ष कौन थे? स्थूल भद्र थे। ठीक है, और ये जो द्वितीय जैन संगीति है इसका आयोजन वल्लभी में होता है और इसके अध्यक्ष कौन थे? देवर्षि क्षमा श्रमण। और कब हुई थी? छठवीं शताब्दी में हुई थी। ठीक है, तो ये आपकी इम्पोर्टेंट दूसरी इम्पोर्टेंट बात यह है कि भाई यहाँ पे द्वितीय जैन संगीति का आयोजन हुआ था और यहाँ पर कई बौद्ध मठ भी थे। कहाँ पर? वल्लभी में, ठीक है, वल्लभी में कई बौद्ध मठ भी थे। तो देखिएगा एक बार फिर से अपन रिवीजन कर लेते हैं वल्लभी के बारे में। वल्लभी कहाँ स्थित है? गुजरात के काठियावाड़ क्षेत्र में। इसकी स्थापना किसने की? भट्टार्क ने। भट्टार्क है ये आपका जो मैत्रक राजवंश है इसका संस्थापन करता था। मैत्रिकों की राजधानी वल्लभी में थी। वल्लभी की स्थापना चार सौ सत्तर ईस्वी में हुई। और वल्लभी विश्वविद्यालय है ये कहाँ पर है? कहाँ पर था? ये आपके वल्लभी में था जो गुजरात में है। और वल्लभी के भ्रमण के लिए कौन सा यात्री आया? व्यूएनसांग और आइचिन। और दूसरी जैन संगीति का आयोजन कहाँ पर किया गया? वल्लभी में, ठीक है। तो ये एक छोटा सा वीडियो था जो वल्लभी के बारे में था और इसमें हमने वल्लभी के बारे में महत्वपूर्ण बातें आपको बताई हैं। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और ऐसी कोई बात हमारे हिसाब से नहीं है जो वल्लभी के बारे में और कोई इम्पोर्टेंट हो। यदि आप लोगों को कोई और भी टॉपिक ऐसा पता हो जो वल्लभी के बारे में महत्वपूर्ण हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि हमें भी पता चले। और हमारा यूट्यूब चैनल यदि आप लोगों को पसंद आ रहा है, वीडियोज़ आपके लिए यूज़फुल हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।